हेलो फ्रेंड्स, शाम की छोटी मोटी भूख के लिए समझ में नहीं आता है कि क्या बनाऊँ जो हेल्दी भी हो, टेस्टी भी हो और जल्दी भी बन जाए। तो बस आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एकदम कम तेल में बनने वाला ये हेल्दी सा नाश्ता जो सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। तो फिर चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस इंस्टेंट सी रेसिपी को मखाने और मूंगफली से बनाएँगे। उसके लिए एक कटोरी मखाना लेना है और थोड़ा सा मूंगफली। मूंगफली की क्वांटिटी आप ज़्यादा रख सकते हैं। अब एक कढ़ाई लेना है। अब इस कढ़ाई को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। गर्म हो गया, अब इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। आप तेल की जगह देसी घी भी डाल सकते हैं, जो इच्छा है वो डालें। अब ये तेल गर्म हो गया, अब इसमें मूंगफली और मखाना दोनों को डाल देंगे और दोनों को मीडियम फ्लेम में ही भूनना है, क्योंकि मीडियम फ्लेम में भूनेंगे तो ये मखाना एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। स्टार्टिंग में जब आप मखाने को डालेंगे तो गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, फिर लो फ्लेम में ही भुनेंगे। लो फ्लेम में ये अच्छी तरह से अंदर तक सिकता है और साथ में मूंगफली भी सिक जाएगा। अब आप देख सकते हैं हल्का हल्का सिकना स्टार्ट हो गया है, हल्का सा कलर भी चेंज होने लगा है। आप इस मखाने में सिर्फ नमक डाल के भी खाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अभी अच्छी तरह से भुन किया है, अब हल्का हल्का कलर भी चेंज हो गया। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब ये मखाना हल्का हल्का गर्म है तो गर्म में ही हमने एक बाउल में निकाल लिया है। एक पीस मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं किस तरह से एकदम आसानी से टूट गया। तो आज यहाँ पे हम मखाना चाट बना रहे हैं। तो अब इसमें सबसे पहले डाल देंगे आधा प्याज कटा हुआ, साथ में ही थोड़ा सा धनिया पत्ती। अब इसमें खट्टा मीठा टेस्ट के लिए इमली की मीठी चटनी डालेंगे। यदि आपके पास इमली की मीठी चटनी नहीं है तो इसकी जगह आप टोमेटो केचप भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट टेस्ट आएगा। अब इसमें डाल देंगे नमक। अभी मैं काला नमक डाल रही हूँ। काला नमक से चाट में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्ची क्योंकि मैं यहाँ पे हरी मिर्ची नहीं डाल रही हूँ। साथ में एक चौथाई चम्मच चाट मसाला। अब इसमें थोड़ा सा नमकीन डालेंगे। यहाँ पे आप भुजिया डाल सकते हैं, मिक्सचर डाल सकते हैं, जो है आपके पास वो डालते हैं। अब खट्टा और टेंगी टेस्ट के लिए थोड़ा सा नींबू का जूस डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। यदि आपको खट्टा पसंद है तो डालें और नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। देख रहे हैं मिक्स कर रही हूँ तो कितना अच्छा कलर आया है, बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में और हेल्दी भी है। आप इसे मखाना का चाट बोल सकते हैं, भेल बोल सकते हैं, जो भी बोलेंगे, लेकिन खाने में ये गजब का टेस्टी लगता है और बनाना तो चुटकी का खेल है, आसानी से बन जाता है। अब इस चाट को सर्व कर लेंगे। आप इसमें उबला हुआ आलू, खीरा ये सब भी डाल सकते हैं, ग्रेट किया हुआ गाजर, वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है। यदि आप एक ही तरह का चाट बना बना के और खा खा के बोर हो गए हैं तो इस नए तरह की चाट एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आज की ये चाट की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।